हेल्प कर रहे हैं फाइनेंशियली। फिर एडवर्टीजमेंट, लोकल हम advertisement, help in distribution, no need to meet customer. Wholesaler को कस्टमर से मिलने नहीं देते हैं। ऐसा नहीं कि मिल नहीं सकता, मिल सकता है, लेकिन उसका टाइम तो बचा रहे हैं हम, सर्विस ही दे रहे हैं। होलसेलर के बदले हम मिल तो रहे हैं। अब भाई कस्टमर के लिए क्या है? कस्टमर के लिए supply of goods according to demand. जैसे कस्टमर डिमांड करेगा वैसा ही उसको सामान प्रोवाइड करेगा। अगर वो बोलता है कि भाई मुझे इस कंपनी का सामान चाहिए तो उसी कंपनी का सामान ये दुकान में लेके आएगा, कहीं भी होलसेलर से लाए, तो एक सर्विस ही दे रहा है उसको। इसके बाद facility purchase on credit, customer को उधार खरीदने का भी फैसिलिटी दे रहा है, ये दे रहा है नहीं दे रहा, उधार खरीदने का। इसके बाद होम डिलीवरी गुड्स, घर घर पहुँचा रहा है कई बार, क्योंकि हमारे ज्यादा से ज्यादा कस्टमर हो तो मैं घर घर फ्री में भी कुछ पैसे लेके भी घर तक पहुँचाया जा रहा है आज के टाइम पे। इसके बाद सप्लाई ऑफ फ्रेश गुड, वो कोशिश करता है कि कस्टमर को एकदम फ्रेश गुड्स दिया जाए, क्योंकि अगर कोई पुराना होता है तो फटाफट वो होलसेलर से कांटेक्ट करता है, भाई ये नहीं बिकेगा, ले जाओ अपना माल उठा के। फिर वो होलसेलर मैन्युफैक्चर से बोलता है भाई ये खराब हो रहा है, फिर मैन्युफैक्चर इसको देता है, ये आगे प्रोवाइड करता है। अगर मैं फ्रेश गुड्स की मैं बात करूँ तो जैसे आप एग्जांपल ब्रेड वगैरह का ले सकते हो, उसके ऊपर एक्सपायरी डेट होता है इस तरीके से, उस तरीके से फ्रेश प्रोवाइड करवाने का काम कौन कर रहा है, रिटेलर। इसके बाद आपका फ्री सर्विस, सर्विस फ्री में क्या है, आपको उसके बारे में नॉलेज देना, उसके बारे में बताना, आपको सामान अवेलेबल करवा रहा है, तो एक तरीके से इसके चार्जेस थोड़ी ना ले रहा है, फ्री सर्विस है। इंक्रीज इन कस्टमर, आपका कंज्यूमर का नॉलेज को इंक्रीज कर रहा है, कस्टमर को बताएगा अरे पहले तो दूसरा आता था, जैसे मैं अगर मैं आटे की बात करूँ तो पहले सिंपल आटा आता था, अब मल्टीग्रेन आटा आने लग गया, तो कस्टमर को मैं नॉलेज दूँगा अरे पहले वाले, आजकल तो खाद पे सारा सामान बनता है, पहले वाले आटे को खाओगे क्या ताकत मिलेगी, बीमार पड़ जाओगे, जल्दी मर जाओगे आप। मल्टीग्रेन आटा खाओ आप, इसके अंदर ये सोयाबीन है, ये वो फलना ढिकना बता के उसको बेच देगा वो, तो नॉलेज दे रहा है। फ्री आपका फ्री एडवाइस, एक नॉलेज देना और एक एडवाइस भी करना है। कई बार दुकानदार बोलता है कि कस्टमर आता है बोलता है आप बताओ लाला जी कौन सा बढ़िया है, ठीक है, वो बोलता है कि आप ना ये वाला मत लो, उसका जिसमें प्रॉफिट ज्यादा होगा वही बढ़िया होगा। वो बोलेगा भाई साहब ये मत लो, ये तो बेकार है, आप तो इतने दिन से आते हो, ये ले जाओ, ये बढ़िया है, वो तो नाम का रह गया, ये ले जाओ। तो वो एडवाइस कर रहा है एक तरीके से। तो यहाँ पे एक तो हमारा क्या है, रिटेलर का सर्विस क्या प्रोवाइड किया होलसेलर को भी, और रिटेलर ने सर्विस प्रोवाइड किया किसको, होलसेलर को। क्या करा इसने, इंफॉर्मेशन दिया, इसके साथ डिमांड भी क्रिएट किया, इसके साथ रिलेशन आपका क्या करा इसने, provide financial help, local advertisement, no need to interact customer, customer से डायरेक्टली मिलने की जरूरत नहीं है, meet customer, help in distribution में, कस्टमर के लिए फ्री होम डिलीवरी और उसके अकॉर्डिंग गुड्स को प्रोवाइड करना, नॉलेज प्रोवाइड करना, फ्री सर्विस देना, फ्री एडवाइस देना, फ्रेश गुड्स प्रोवाइड करना, फैसिलिटी टू क्रेडिट, उधार सामान देना, ये सारी चीजें थी हमारी। तो हमने देखा अभी दो पॉइंट। पहला पॉइंट देखा होलसेलर क्या कौन होता है जो कि क्या करता है बताओ, लार्ज क्वांटिटी खरीदता है स्मॉल, और रिटेलर कौन होता है, परचेज करता है होलसेलर से, बेचता। सिंपल सा थिंग है इसमें। फीचर की मैं बात करें तो फीचर कंपेयर करते हैं, पहले मैं होलसेलर फिर रिटेलर बोलूँगा। होलसेलर का फीचर नंबर वन क्वांटिटी के बेस पे, large quantity less quantity. Feature number दो कैपिटल के बेस पे, मोर कैपिटल लेस कैपिटल, ठीक है। Feature number three number of goods के बेस पे, होलसेलर स्पेसिफिक गुड्स रखता है, special goods, retailer number of things, बहुत सारे गुड्स। तो तीन हमने देख लिए इसके। अब फोर्थ हम बात करते हैं, अगर बात करें हम लेस कैपिटल हो गया सेल गुड्स के बेस पे, सेलिंग के बेस पे, होलसेलर बेचता है रिटेलर को, रिटेलर बेचता है कस्टमर पे। चार पॉइंट हो गए, यानी चार डिफरेंस भी हो गए, याद रखो तो आप, है कि नहीं, चार पॉइंट हो रहा है तो चार डिफरेंस भी बन रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें रिलेशनशिप के बेस पे, तो होलसेलर का रिलेशनशिप किसके साथ होता है, रिटेलर का, और रिटेलर का होता है कस्टमर। पाँच पॉइंट हो गए, देखो डिफरेंस आपके। परचेज तो दोनों में कॉमन ही है, उधार वो भी खरीदता है, नगद वो भी खरीदता है, ठीक है। अब बात करते हैं वो सर्विस जो प्रोवाइड कर रहा है किसको, वो कर रहा है पहले मैन्युफैक्चरर को, फिर किसको कर रहा है, होलसेलर मैन्युफैक्चरर को, फिर रिटेलर को, फिर सोसाइटी को, ठीक है ना। रिटेलर होलसेलर को और कस्टमर, सोसाइटी नहीं है यहाँ पे, कौन है, कंज्यूमर या कस्टमर। क्लियर है? इसके अंदर क्या क्या पॉइंट्स है ये समझ में आ गया। अब जिसका एक दो पॉइंट रहता है नोट करिए, फिर आगे देखते हैं हम चेन ऑफ स्टोर जो स्टेट।